नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 8 सितंबर बुधवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने कहा है कि प्रदेश सरकार ने ढाई साल में लगभग एक लाख सरकारी नौकरियां दी है। गहलोत ने ग्राम विकास अधिकारी के तीन हज़ार आठ सौ छियानवे पदों पर भर्ती को मंजूरी पर मंगलवार को ये बात कही। उन्होंने कहा कि कोर्ट में अच्छी पैरवी कर युवाओं के हित में फैसले करवाकर करीब छब्बीस हजार नियुक्तियां दी गई है। राजस्थान के परिवहन मंत्री प्रताप सिंह खाचरियावास ने राष्ट्रीय राजमार्गों की जर्जर अवस्था को दुरुस्त कराने के लिए सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी को पत्र लिखा है। खाचरियावास ने बताया कि जयपुर दिल्ली राष्ट्रीय राजमार्ग देश का व्यस्ततम मार्ग है। मरम्मत के अभाव में आए दिन दुर्घटनाएं हो रही है और लगातार संभावनाएं भी बन रही हैं। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने परीक्षाओं से संबंधित सोशल मीडिया पर किए जा रहे भ्रामक प्रचार पर विश्वास न करने एवं अभ्यर्थियों को सतर्क रहने के लिए आगाह किया है। बोर्ड के अध्यक्ष हरिप्रसाद शर्मा ने बताया कि राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की कार्यप्रणाली पूर्णतः निष्पक्ष एवं पारदर्शी है। यदि कोई व्यक्ति अभ्यर्थियों को बोर्ड की परीक्षाओं में अनुचित एवं अवांछित साधनों के प्रयोग हेतु प्रोत्साहित या गुमराह करता है तो उन व्यक्तियों के विरुद्ध कठोर कानूनी कार्रवाई सुनिश्चित की जाएगी। राजस्थान में वैश्विक महामारी कोरोना के मंगलवार को 12 नए मामले सामने आए। चिकित्सा विभाग के अनुसार पिछले 24 घंटों में 4 की वृद्धि हुई। कोरोना के नए मामलों में जयपुर, गंगानगर एवं अजमेर में तीन-तीन तथा पाली में 2 एवं उदयपुर में एक नया मामला सामने आया। राज्य के 33 में से 28 जिलों में कोई नया मामला सामने नहीं आया। कांग्रेस महासचिव अजय माकन ने मंगलवार को केंद्र सरकार द्वारा कथित रूप से किए जा रहे निजीकरण पर कहा कि इससे सिर्फ उद्योगपतियों को फायदा होगा और आम जनता को इसका कोई लाभ नहीं होगा। कांग्रेस इसके खिलाफ है। मुजफ्फरनगर की किसान महापंचायत में किसान नेताओं द्वारा रविवार को केंद्र सरकार पर सार्वजनिक उपक्रमों के बेचे जाने के आरोप लगाए जाने के दो दिन बाद ही लखनऊ पहुंचे कांग्रेस महासचिव और राजस्थान मामलों के प्रभारी अजय माकन ने भी प्रदेश कांग्रेस मुख्यालय में पत्रकारों से बातचीत में कहा, केंद्र सरकार ने जनता की कमाई से बनी संपत्तियों की मेगा डिस्काउंट सेल लगाई है। राजस्थान की राजधानी जयपुर को भिक्षावृत्ति मुक्त शहर बनाने के तहत मंगलवार को कुछ भिक्षावृत्ति कर रहे लोगों को इससे बचाया और ढाई हजार ऐसे लोगों को चिन्हित कर पुनर्वास के लिए भेजा जा चुका है। सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता, श्रम विभाग एवं कौशल विकास निगम एवं पुलिस आयुक्तालय ने संयुक्त रूप से अभियान के तहत एक नई पहल कर भिक्षावृत्ति कर रहे लोगों को चिन्हित कर पुनर्वास के लिए भिजवाया है। पर्यटन नगरी जैसलमेर की शान में चार चांद लगाने वाले सिविल एयरपोर्ट के बारे में खुशखबरी है। नगर परिषद सभापति ने शहरवासियों की समस्या को देखते हुए एयरपोर्ट के लिए नए रास्ते का निर्माण करवाने का फैसला किया है। इसके लिए कवायद शुरू कर दी गई है। जैसलमेर सिविल एयरपोर्ट जाने के लिए फिलहाल खुहड़ी रोड से होकर जाना पड़ता है। करीब 10 किलोमीटर के फासले को तय करने में सिंगल सड़क को पार करना पड़ता है, लेकिन अब इस नए रास्ते के बन जाने से शहर से एयरपोर्ट की दूरी करीब 5 किलोमीटर ही रह जाएगी।
दूदू के जल जीवन मिशन प्रोजेक्ट में भ्रष्टाचार के मामले में विभाग ने टंकी तोड़ने के आदेश दे दिए। विभाग ने तीन इंजीनियर्स को भी एपीओ कर दिया। जांच रिपोर्ट में ये साफ हो गया था कि दूदू में वर्क ऑर्डर से दो महीने पहले ही काम शुरू हो गया था। दूदू प्रोजेक्ट का काम अप्रैल के अंतिम सप्ताह से ही शुरू कर दिया था, जबकि 28 मई को वर्क ऑर्डर जारी किए गए थे और 9 मई को ड्राइंग और डिजाइन अप्रूवल हुआ। गड़बड़ी में शामिल होने वाले दोषियों इंजीनियर्स के खिलाफ विभाग कड़ी कार्रवाई हुई। XEN Yogendra Singh, AN Deepesh Chaudhary, JN Yudhishthir Meena ने एक फर्म से मिलकर काम शुरू करवाया। राजस्थान के कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने कहा है कि लोकतंत्र में बिके हुए लोग कहां टिकते हैं, हम हर उधार का हिसाब बराबर रखते हैं। डोटासरा ने जयपुर जिला परिषद में उलटफेर के बाद पार्टी के मोहन लाल डागर के उप जिला प्रमुख चुने जाने के बाद मंगलवार को ये बात कही। उन्होंने डागर के उप जिला प्रमुख बनने पर उन्हें बधाई एवं शुभकामनाएं दी। बिजली चोरी के मामले में प्रत्यक्ष रूप से दोषी पाए जाने पर जयपुर डिस्कॉम कार्यालय में कार्यरत तकनीकी सहायक कैलाश चंद्र बैरवा को तुरंत प्रभाव से निलंबित कर दिया गया है। जयपुर डिस्कॉम के प्रबंध निदेशक नवीन अरोड़ा ने बताया कि सतर्कता जांच के दौरान तकनीकी सहायक कैलाश चंद्र बैरवा को एलटी पोल से अवैध आर्मर्ड केबल डालकर सीधे एमसीबी बॉक्स में जोड़कर बिजली चोरी करते हुए पाया गया था, जिसकी वीसीआर डिस्कॉम के संबंधित अधिकारी द्वारा भरी गई थी। बाड़मेर के मेडिकल कॉलेज परिसर के पास 500 बेड का नया अस्पताल तैयार होगा। इसके लिए 180 करोड़ रुपए स्वीकृत हो गए हैं। विधायक मेवाराम जैन ने कहा कि मुख्यमंत्री अशोक गहलोत से समय लेकर इसका जल्द शिलान्यास करवाया जाएगा। जिला अस्पताल में मरीजों की संख्या बढ़ने के कारण बेड की कमी महसूस की जाती रही है। कोरोना की दूसरी लहर में बेड नहीं होने के कारण अस्पताल परिसर के आसपास की बिल्डिंग का अधिग्रहण कर अस्थायी अस्पताल बनाए गए थे। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।